हाय गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ जलेबी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो देखते हैं हम इसे कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है 150 ग्राम मैदा आटा, 4 बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर, 4 बड़ा चम्मच दही,
150 ml पानी, 1/4 टीस्पून येलो कलर, आप ऑरेंज भी यूज़ कर सकते हैं,
1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा। अब हम इन सारी चीज़ों के एक बोल में मिक्स कर लेते हैं और इसका स्मूथ बैटर बना लेते हैं बिना लम्स के।
अभी अच्छे से इसका पेस्ट बन गया है। इसे अभी हम 15 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं
जब तक हम चाशनी बना लेते हैं।
जलेबी का चाशनी बनाने के लिए 450 ग्राम शक्कर और 1.5 कप पानी लेना है, 2 टीस्पून नींबू का रस और 2 इलायची, आप चाहे तो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मेल्ट होने तक पका लेंगे।
एक बात ध्यान में रखें कि आपको चाशनी मीडियम कंसिस्टेंसी में रखना है। मीडियम थिकनेस के लिए हम 10 मिनट के लिए इसे उबाल लेते हैं। चाशनी रेडी हो चुका है। जलेबी बनाने के लिए आपको सिर्फ आधा इंच डीप तक का ऑयल यूज़ करना है। और ये मेरे पास जलेबी मेकर बॉटल है, मैं उसी से बना रही हूँ। आप सॉस के बॉटल में भी बना सकते हैं। और ये एक बात ध्यान में रखें कि आपको जलेबी मीडियम फ्लेम पर बनाना है। अगर हाई पर बनाओगे तो आपका जलेबी जल जाएगा और स्लो पर करोगे तो जलेबी फूगेगी नहीं। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। जलेबी को दूसरे साइड से भी पका लेना है और जैसे ये पक जाए अच्छे से तो इसको हम फ़ौरन से चाशनी में डाल देंगे और इसे डिप करके अच्छे से उसमें 1 मिनट तक रखेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं रखना है वरना एकदम नरम हो जाएगा। और जलेबी डालते वक्त आपकी चाशनी गर्म रहनी चाहिए हल्की सी। ये देखें जलेबी कितना परफेक्ट बना है, जूसी और क्रंची। और ये मैं तोड़ के बताती हूँ, इसके अंदर पूरा रस भरा हुआ है।
आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना। और प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना। Bye bye, thanks for watching.